हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Baire Category Theorem के बारे में। तो मैं आपको इसका स्टेटमेंट समझाऊंगी और इस पे एक क्वेश्चन जो CSIR में आया था दिसंबर 2018, दिसंबर 2018 में, तो वो क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप समझ लो कि स्टेटमेंट क्या है इसकी, देन आएंगे इस क्वेश्चन पे। देखिए, तो ये थ्योरम कहती है कि अगर हमारे पास सपोज करो U N, U open dense set है, ओपन डेंस सेट है यू एन, यहाँ पे ये सीक्वेंस है U one, U two, U three, अगर ये सारे कैसे हैं, ओपन डेंस सेट हैं, किसमें, incomplete, in complete metric space में, तो इन सब का जो इंटरसेक्शन होगा, इन सब का जो इंटरसेक्शन होगा वो भी कैसा होगा, ओपन डेंस सेट। यहाँ पर एक जो इम्पॉर्टेंट बात है, ये हम बात करते हैं कंप्लीट Metric Space में। सेकेंडली, ये जो यू एन हम ले रहे हैं ये कैसा कलेक्शन है, काउंटेबल कलेक्शन, काउंटेबल कलेक्शन। अगर ये ओपन डेंस सेट है तो इसका जो हम इंटरसेक्शन कर रहे हैं n is equals to one to infinity, इसका जो इंटरसेक्शन होगा, सपोज करो अगर हम इसको बोल देते हैं कि ये वी के बराबर है इसका इंटरसेक्शन, तो ये वी भी कैसा होगा, ओपन डेंस सेट होगा। आई होप थ्योरम क्लियर है। प्रूफ मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ, मैंने इसको अपलोड कर रखा है, तो आप वो देख सकते हो। अगर आपको ये जानना है कि प्रूफ कैसे करना है, इसका लिंक आप लोगों को मिल जाएगा। अब आ जाते हैं हम क्वेश्चन पे। सो क्वेश्चन है, ए हमें सबसेट दे रखा है आर का, और ये कौन सी कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, that A is equals to intersection of V N. N की वैल्यू यहाँ पर क्या है, एन की वैल्यू वन और वन, वन से ग्रेटर हो सकती है। And for where for each n greater than is equals to one, यहाँ पर ये जो वी एन है ये हमें गिवन है open dense subset, open dense subset of R. और कुछ ऑप्शंस हैं जिसमें से हमें पता लगाना है कि कौन सा करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन है कि ए नॉन एम्प्टी होगा, A is not equals to five, non empty. Second option है ए काउंटेबल होगा, थर्ड ऑप्शन है A is uncountable, last option is A is dense in R. अब इसको ध्यान से समझिए, वी एन जो है, एन की वैल्यू क्या कर रही है, वेरी करेगी, मतलब एक बार वन फिर टू, एक, एक तरीके का सीक्वेंस हमें मिलेगा, V one, we to, we three, और इन सब का जो सीक्वेंस होगा उसका इंटर, जो मतलब एक सीक्वेंस क्रिएट होगा उसका अगर हम इंटरसेक्शन जब कर देते हैं वो बराबर होगा ए के। थोड़ा सा मैं आपको उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ। जैसे मान लो ये आर है और कुछ कुछ जो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, ये हमने वी वन मान लिया, ये हमने वी टू मान लिया, ये हमने वी थ्री मान लिया, वी फोर, वी फाइव, ऐसे ही। तो ये हमारे पास इसका इंटरसेक्शन की अगर हम बात करें उस केस में हमारा ए जो है वो हमें फाइव मिल जाएगा। अगर सिर्फ मैं अभी आपको इतना एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ कि क्या ये कह रहा है, स्टेटमेंट क्या कह रही है कि ए जो है वो इंटरसेक्शन है वी एन का। अभी हम बाद में देखेंगे कि V N open dense, uh, set है तो उसका हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। एक ऐसा केस हो सकता है। और अगर और हम केस देखें तो ये हमारा मान लो वी एन हो गया, ये we to हो गया, ये वी थ्री हो गया, बट हमें क्या चाहिए, इन सारे वी एन्स का इंटरसेक्शन चाहिए। अगर हम ऐसे लेते हैं तो ये इंटरसेक्शन जो हमें मिल भी रहे हैं वो इन सब के इंटरसेक्शन की बात कर रहा है, वो ए होगा, ना कि किसी दो वी एन्स का। ठीक है, तो उस केस में भी हमारा ए जो है वो फाइव के बराबर ही चलेगा। और क्या क्या केसेस हो सकते हैं, अगर हमारा वी एन कुछ इस टाइप से हो, ये पूरा वी एन हो गया, फिर वी टू, वी थ्री और ऐसे ही वी फोर, तो उस केस में हाँ हमें ए जो है मिल सकता है उन सबका इंटरसेक्शन, क्योंकि ए सारे ही वी एन्स का इंटरसेक्शन है तो हमें इंटरसेक्शन मिल सकता है। या फिर हम अपोजिट भी ले सकते हैं, वी एन जो हम पहले बाहर की साइड मान रहे थे वो सबसे हम ऐसे जा सकते हैं V one, V two, V three, V four, उस केस में भी हमें इंटरसेक्शन मिल जाएगा। तो ये कुछ ऐसे केसेस हैं जिसमें हमें ए की वैल्यू जो है पता लगेगी उनके इंटरसेक्शन से। उसके बाद ये तो हो गया। उसके बाद कहता है कि जितने भी वी एन्स हैं वो सारे ओपन डेंस सबसेट हैं आर के। दैट मीन्स कि यहाँ पर ये जो हम V N, V two, V three की बात कर रहे हैं ये सारे ही हमें गिवन हैं, ये ओपन डेंस हैं। दैट मीन्स कि काफ़ी सारे जो मैंने आपको केसेस समझाने की कोशिश की इसमें से काफ़ी सारे केसेस डिस्कार्ड हो जाएंगे, क्योंकि हमें पता है डेंस सेट की क्या डेफिनेशन होती है। अगर मैं ये कह रही हूँ कि बी जो है, B is dense in R that, या फिर इन टोपोलॉजिकल स्पेस की बात कर लेते हैं, इन एक्स, दैट मीन्स कि बी का क्लोजर किसके बराबर है, एक्स के बराबर। ये डेफिनेशन होती है डेंस सेट की। अब इसने बोला है कि वी वन वी टू ये जितने भी हैं ये सारे कैसे हैं, डेंस सेट हैं। दैट मीन्स कि जो वी वन का क्लोजर है वो आर के बराबर है, वी टू का क्लोजर भी आर के बराबर है, वी थ्री का क्लोजर भी आर के बराबर है। इसी तरीके से हम चलते जाएं तो वो उनका क्लोजर किसके बराबर चल रहा है, आर के बराबर चल रहा है। यहाँ पर जो हमें, अ, वैल्यू दे रखी है एन की, वो वन और वन से ग्रेटर चल रही है। दैट मीन्स कि कैसा कलेक्शन है, ये काउंटेबल कलेक्शन है, काउंटेबल कलेक्शन। जब आप एन की वैल्यू को इस तरीके से लिखते हैं दैट एन की वैल्यू वन से लेकर इन्फिनिटी तक जा रही है, ये कैसा कलेक्शन कहलाता है, ये काउंटेबल, काउंटेबल इंटरसेक्शन लिया गया है, ठीक है, ये काउंटेबल इंटरसेक्शन होता है। तो इसने ये ओपन बोला हुआ है, ठीक है, और दूसरी चीज़ जो बताई हुई है कि डेंस है, दैट मीन्स यहाँ पर इन सारे वी एन्स की क्लोजर किसके बराबर जा रहे हैं, आर के बराबर जा रहे हैं।
सो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें गिवन है क्वेश्चन में। फिर हमसे पूछा गया है कि जो उसके इंटरसेक्शन में हमें मिलेगा वो क्या होगा, नॉन एम्प्टी होगा, काउंटेबल होगा, अनकाउंटेबल होगा, डेंस होगा। तो उसमें अब हम ये रिजल्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर उसने वी एन दे रखा है, अगर मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली इस डेफिनेशन को बनाऊँ तो यहाँ पर यू एन की जगह पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं वी एन, और वी एन के इंटरसेक्शन में, वी एन के इंटरसेक्शन में हम यहाँ पे गिवन है इसका इंटरसेक्शन ए है। दैट मीन्स कि अगर ये सारे V N open dense set हैं तो इसका इंटरसेक्शन जो हमें मिलेगा वो भी कैसा होना चाहिए, ओपन डेंस सेट होना चाहिए। तो इसका इंटरसेक्शन क्या है, ए है। डायरेक्टली भी इस्तेमाल किया जा सकता है, ये सब तो मैंने बस आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश की है कि क्वेश्चन क्या है क्या रहा है। तो अगर ए इंटरसेक्शन में है दैट मीन्स ए का क्लोजर किसके बराबर है, आर के बराबर है। तो एक तो रिजल्ट हमें डायरेक्टली यही मिल गया कि A is dense in R. अब अगर कोई चीज़ डेंस है आर में दैट मीन्स कि वो काउंटेबल तो होगी नहीं, ऑफकोर्स सी बात है फिर वो अनकाउंटेबल होगी। आर के इक्वल है ना वो, तो उसका क्लोजर आर के इक्वल है तो काउंटेबल एलिमेंट्स तो मिलेंगे नहीं, ए काउंटेबल तो होगा नहीं, और ए क्या हो जाएगा, अनकाउंटेबल हो जाएगा। सेकेंडली और लास्ट जो ऑप्शन, अ, बचता है हमारे पास, ए नॉन एम्प्टी होगा। हम खुद ही कह रहे हैं कि वो अनकाउंटेबल है, डेंस है उसके अंदर, तो ए जो है वो नॉन एम्प्टी होगा। इसके A C and D option correct है, बी रॉन्ग है। सो आई होप आपको थ्योरम की जो स्टेटमेंट है वो क्लियर है, क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है वो क्लियर है, और प्रूफ चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं आपको लिंक, अ, सेंड कर दूंगी, और इनकेस कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो। Thank you.